आए अब एक छोटा सा क्वेश्चन देखते हैं कि वैल्यू एडेड स्टेटमेंट का स्ट्रक्चर क्या है, बनती कैसे है। You are required to describe your understanding of the term value added using the following the summarized information and prepare a value added statement of the company. पहली बात तो मैंने आपको समझा दी है कि ये बड़ी ही इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है आज के दौर की कि हम वैल्यू एडिशन की बात कर रहे हैं here and there, तो हम ये देखें कि हमारी कंपनी जो है वो कितनी वैल्यू ऐड कर रही है। तो इस क्वेश्चन में आप देखें, बहुत छोटी सी इलस्ट्रेशन बनाई है मैंने कि एक्स वाई जो है ना, उसने कुछ डाटा दिया हुआ है जिसमें सैलरीज एंड वेजेस हैं, परचेज और raw material used in production है, सेल्स हैं, कॉर्पोरेशन टैक्स है, डिविडेंड पेड है, सर्विसेज परचेज्ड हैं। इस सर्विसेज परचेज में देखिए आपके ऑडिटर्स भी हैं, आपके कंसल्टेंट्स भी हैं, ये सारे सर्विसेज परचेज में आते हैं। और लोन इंटरेस्ट पेड और पेएबल है, ये एडवांटेज की बाद में बात करते हैं। तो अब देखिए कि इससे अगर आप सिंपल इनकम स्टेटमेंट बनाएं तो ये बनेगी। ट्रेडिशनल इनकम स्टेटमेंट देखें, sales minus cost of sales, gross profit, salaries wages, service purchase, depreciation, ये तीनों को ऐड करके माइनस किया तो profit before interest and tax, उसमें से आप इंटरेस्ट माइनस कर दें और फिर प्रॉफिट बिफोर टैक्स और उसमें से आप टैक्स माइनस कर दें तो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, और जो डिविडेंड पे किया आपने वो माइनस कर दें तो बाकी जो है वो आपका रिटेन प्रॉफिट है। अब आप ऐसे देख लें कि हम इसको अगर वैल्यू एडेड स्टेटमेंट में डालते हैं, फिक्रें वही है, सिर्फ अरेंजमेंट चेंज किया है। Sale is there seven fifty seven forty thousand, goods and services purchase मैंने इनका बना दी दोनों, यानी purchase और raw material used and services hired, services purchase, तो टोटल थ्री सिक्सटी माइनस किया तो आपकी वैल्यू एडिशन आई थ्री एट। तो टोटल सेल्स में से तकरीबन फिफ्टी परसेंट जो है आपने वैल्यू एडिशन की है। अब इसकी डिस्ट्रीब्यूशन देखें, एम्प्लॉयज़ को आपने दो लाख दिया इसमें से तो वो fifty two point six percent बनता है। ये जो एम्प्लॉयज़ के ज़हन में आता है ना, असल में ये स्टेटमेंट बनाई इसलिए जा रही है कि वर्कर्स के साथ नेगोशिएट करने में आसानी हो जाती है, ये इसका एडवांटेज है। क्योंकि वर्कर्स के ज़हन में एक बात है कि जी हमें कुछ नहीं दिया जा रहा, हमारी हमें हमारा ख्याल नहीं रखा जा रहा। तो कंपनी कहती देखिए जो वैल्यू ऐड की है आप लोगों ने उसमें से मेजर पार्ट तो आपको मिल रहा है, आप कैसे कहते हैं कि हम आपका इंटरेस्ट वॉच नहीं कर रहे। फिर देखिए लैंडर्स, उनको भी पाँच इशारिया तीन परसेंट आप दे रहे हैं। अब ऑब्वियसली वो तो पैसे दे के चले गए, बाकी काम तो वर्कर्स ने किया है या एम्प्लॉयज़ ने किया है। इस तरह जो गवर्नमेंट है उसको आप टैक्सेस दे रहे हैं सिक्सटी थाउजेंड के, और वो भी देखिए पंद्रह परसेंट, पंद्रह इशारिया आठ परसेंट आप दे रहे हैं। तो गवर्नमेंट कहती है कंपनियाँ टैक्स नहीं दे रही, भाई ये स्टेटमेंट बना के दिखाएं क्यों नहीं दे रहे, भाई जो हमने वैल्यू ऐड की है उसमें से इतने परसेंट तो आपको दे रहे हैं, और क्या चाहिए आप। तो ये नेगोशिएशन के लिए एक अच्छी स्टेटमेंट है जो हम बना रहे हैं।
उसके बाद है शेयर होल्डर्स, उनको आपने ट्वेंटी फोर थाउजेंड का डिविडेंड दिया विच इज़ सिक्स परसेंट। तो ऐसा नहीं है कि सारा जो है शेयर होल्डर्स का, शेयर होल्डर में आजकल डायरेक्टर्स भी शेयर होल्डर्स होते हैं ना, तो लोगों के जहन में कि वो भी बहुत कुछ ले रहे हैं, नहीं, उनको देखे डिविडेंड की शक्ल में तो सिर्फ सिक्स परसेंट। शुरू में जो प्रमोटर्स हैं पैसा तो उन्होंने लगाया, कंपनी तो उन्होंने जनरेट की है ना, तो उनके हिस्से में वैल्यू एडिशन में से क्या आ रहा है सिक्स पॉइंट थ्री परसेंट। अच्छा, उसके बाद जो डेप्रिसिएशन और रिटेन प्रॉफिट है ये आपने जो होल्ड किया है seventy six which is twenty percent. अब ये जो है आपका ठीक ठाक रिटेंशन है जो आपने होल्ड की हुई है। तो this is basically how this goes on कि आपने ये देखना है जनरेट कितनी की वेल्थ हमने और फिर उसकी डिस्ट्रीब्यूशन कैसे की, क्योंकि जो डिस्ट्रीब्यूशन है that is the most important thing. इसकी स्टेटमेंट का बनाने का मकसद ही सिर्फ ये है कि हम ये बताएं कि जी वैल्यू एडिशन हम पूरी कंपनी ने कितनी की और उसके जो प्लेयर्स हैं उनको कितना कितना पोर्शन मिला।